Shweta's Flavours की किचन में आप सबका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही tasty से, बहुत ही अमेजिंग से बिस्किट्स। तो आज हम बनाने वाले हैं whole wheat biscuits. जी हाँ, इसके लिए मैंने लिया है वन फोर्थ कप ऑफ घी। तो ये घी एकदम रूम टेम्परेचर पर है, सॉफ्टेंड है बिल्कुल। साथ में मैंने लिया है raw sugar, half cup of raw sugar, और इसको हम अच्छे से ना बीट कर लेंगे। तो मेरे पास ये हैंड विस्क है, तो इसी से मैं इसको बीट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें जैगरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये बिस्किट्स ना बहुत ही tasty बनते हैं, मतलब चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ आपको बहुत बढ़िया लगते हैं। तो इस तरह से शुगर और घी को हम अच्छे से ना एकदम बीट कर लेंगे। एकदम सॉफ्ट वाला ना ये बटर प्रिपेयर हो जाएगा हमारा, एकदम फ्लफ़ी वाला। देखिए इसका कलर भी ऑलमोस्ट चेंज हो गया है, कितना वाइटिश कलर आ गया है। तो ये एकदम अच्छे से ना बीट हो गया है। चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। ये मैंने लिया है one cup of whole wheat flour, साथ में लिया है मैंने वन एट्थ कप ऑफ सूजी, one teaspoon of baking powder, थोड़ा सा इलायची, सॉल्ट फॉर टेस्ट, और इसको हम ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सारी अमेजिंग सी वीडियोस, रेसिपीज़ आती रहेंगी, क्योंकि अभी तक आपकी ना बहुत सारी रेसिपीज़ मिस भी हो गई हैं। तो बस जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब इसको बाइंड करने के लिए हम साथ में डालेंगे मिल्क। धीरे-धीरे करके हम मिल्क ऐड करेंगे, अदरवाइज़ बैटर बहुत लूज़ हो सकता है। तो इस तरह से धीरे-धीरे करके मैंने इसमें around half cup milk add किया है। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में, क्योंकि बहुत सारी रेसिपीज़ हैं जो आपको इंटरेस्टिंग लगेंगी। तो देखिए इस तरह से डो बाइंड होता जा रहा है हमारा और सारा एक साथ इकट्ठा हो गया है। तो इस तरह से ये हमारा बिस्किट्स का डो प्रिपेयर हो गया है, जो कि whole wheat biscuits हैं। तो देखिए सॉफ्ट सा डो प्रिपेयर किया है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। और इसको अब हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे 15 टू 20 मिनट्स के लिए। थोड़ी देर बाद जब हम इस डो को देखेंगे तो ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम इसके बॉल्स बनाएंगे और जैसे हम रोल करते हैं चपाती, उसी तरह से इसको रोल करेंगे। हमें ध्यान रखना है कि जो इसकी थिकनेस है वो बिल्कुल इवन होनी चाहिए, जिससे सारे कुकीज़ का एक सेम साइज़ रहे और उनको बेकिंग टाइम भी सेम लगे। तो इस तरह से मैंने रोलिंग पिन से इनको प्रेस किया, ऊपर से थोड़ा सा इलायची पाउडर मैंने स्प्रेड कर दिया। आप किसी भी कुकी कटर से या किसी भी ढक्कन से इसके कुकीज़ काट सकते हैं। मैंने ये छोटे से ग्लास की हेल्प ली और ये बस मैंने इस तरह से गोले बना के अपने जो बिस्किट्स है ना, ये कट कर लिए।
तो इस तरह से सारे बिस्किट्स मैं प्रिपेयर कर लूँगी। अवन को ऑलरेडी मैंने प्री हीट कर लिया था 180 डिग्रीज पर 10 मिनट्स के लिए। अब जैसे जैसे बिस्किट्स प्रिपेयर हो गए हैं, बस अब इनको डालना है अवन के अंदर। 14 मिनट्स का टाइम लगेगा सारे जो बिस्किट्स हैं इनको बेक होने में। देखिए कितने बढ़िया गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन बेक हो गए हैं हमारे बिस्किट्स। बहुत ही healthy हैं, बहुत ही न्यूट्रिशियस हैं, बहुत बढ़िया टेक्सचर है। आप भी ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बनाइएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के लिए और चाय और कॉफ़ी का मज़ा दुगना कर लीजिएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, रेसिपी आपको कैसी लगी, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। बहुत सारी ऐसी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग सी रेसिपीज़ आपके लिए आती रहेंगी। इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching the video.